गर्मियों का मौसम हो और आम की बात नहों ऐसा तो हो नहीं सकता अब आम के दिना गर्मियों का मौसम थोड़ा धूरा है है ना? लेकिन आम जो है वो स्वाथ के साथ साथ स्वास्त के लिए भी बहुत जागवाध है इनफार्ट आप जानते हैं कि फलों की दुनिया में इस फल को फलों का राजा भी कहा जाता है जी हाँ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी आम के बारे में कुछ ऐसी बाते जिससे आप अभी तक वाकिप नहीं है क्या है ये सारी जानकारी जानने के लिए देखिए ये वीडियो कॉलिस्ट्रॉल नियोमित रखने में मददकार आम फाइबर और विटामिन सी से भरपूर होता है जिससे कॉलिस्ट्रॉल संतूलित रखने में मदद होती है ये बाट कॉलिस्ट्रोल घटाता है गुट कॉलिस्ट्रोल को भड़ाता है जिससे दिल की बिमारियों से छुटकारा मिल सकता है और समय रहते गंपीर बिमारियों से भी बचा जा सकता है मुटापा घटाने में फिट रहना किसे नहीं पसंद अगर आप भी वजन से परिशान हैं और वजन घटाना चाहते हैं तो आम एक अच्छा विकल्प है आम की गुटलियों में मौजूद रेशे शरीर की अतिरिक चर्वी घटाने में बहुत मददकार है आम खाने के बाद भूख कम होती है जिससे ओवरीटिंग का खत्रा भी कम हो जाता है जी हा क्या आपने कभी सोचा था कि आम के रेशो से भी वजन को नियंत्रित किया जा सकता है तोचा के निखार के लिए फाइद मंद आम विटामिन C से भरपूर माना जाता है जिसकी वज़ा से आम के गूदों को चेहरे पर लगाने से निखार बढ़ता है और चेहरे पर चमक आती है साथी साथ आम में विटामिन E की मात्रा भी पाई जाती है जिससे तोचा की नमी बरकरार रहती है आँखों की रोशनी के लिए आम आँखों के लिए भी फाइद मंद है इसमें विटामिन E की मात्रा अधिक होने की वज़ा से आम आँखों की रोशनी बढ़ाने में मददकार साबित होती है इसके नियमत सेवन से आँखों की चमक बरकरार रहती है या दाश बढ़ाने के लिए मददकार क्या आप जानते हैं आम में पाए जाने वाले ग्लूटमिन आसेड या दाश बढ़ाने के लिए भी बहुत ही जादा फायदे मंद है इन फायदों के अलावा भी आम के अनेक फायदे हैं जैसे गर्मी से बचाफ, कैंसर से बचाफ और तनाप से बचाफ आम को ऐसे ही नहीं गुडो का खान और फलो का राजा कहा जाता है Well I hope this helps, मुझे तो आम बहुत पसंद है और अगर आपको भी पसंद है Stay Healthy, Stay Fit